हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स यहाँ पर ITI छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खबर यहाँ पर निकल के आ रही है, जो कि DGT द्वारा निर्देश जारी हुआ है। और यहाँ पर आप लोगों का जो सीबीटी का एग्जाम हो रहा है उसको भी लेकर यहाँ पर आप लोगों का ITI छात्रों का यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर आप लोगों का निकल के आ रहा है कि आप लोगों का जो सीबीटी का एग्ज़ाम है उसमें बहुत सी प्रॉब्लम, बहुत समस्या आ रही है और ये ITI छात्रों के भविष्य साथ यहाँ पर खिलवाड़ किया जा रहा है। तो यहाँ पर फाइनली मैं आप लोगों को पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो यहाँ पर भारत सरकार का भी बहुत बड़ा फैसला आया हुआ है, तो आप लोगों को वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखना है, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक करिए, और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन देखा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबाना है और घंटी वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है और आप तक ITI जुड़ी सभी जगह से पहले आप तक पहुंचती रहेगी, क्योंकि आपको इस चैनल पर ITI की कोई भी अपडेट आती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है। तो आइए टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स फाइनली मैं आज आप लोग इस वीडियो में एक न्यूज़ पर कटिंग के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर आप लोगों का जितने भी छात्रों का सीबीटी का एग्जाम हो रहा है उसको लेकर यहाँ पर ITI छात्रों को बहुत सी प्रॉब्लम, बहुत समस्या आ रही है और यहाँ पर ITI छात्र लगातार यहाँ पर ऑनलाइन परीक्षा का बहिष्कार कर रहे हैं और ITI छात्र भी यहाँ पर DGT से नाराज़ हो चुके हैं और ये हल्ला बोल रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं परीक्षार्थियों ने कहा प्रवेश पत्र एक फरवरी को रात नौ बजे मिला और कुछ को सुबह में। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं जिनका यहाँ पर दो फरवरी को एग्ज़ाम है उनका यहाँ पर एक फरवरी को रात नौ बजे यहाँ पर उनको प्रवेश पत्र मिल रहा है और कुछ को सुबह में। तो ऐसे में उनका जो एग्ज़ाम सेंटर है उसका भी पता नहीं, नहीं लगा पाएंगे कि उनका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पर है, तो उनका एग्ज़ाम भी छूट सकता है I think. तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ITI की ऑनलाइन परीक्षा में सर्वर के स्लो होने से नहीं हो सकी परीक्षा, परीक्षार्थियों में नाराज़गी। यहाँ पर आप लोगों का लगातार ITI छात्र बता रहे हैं और मैं आप लोगों को न्यूज़ पर कटने के भी माध्यम से आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर आप लोगों का जो ITI का ऑनलाइन सीबीटी परीक्षा हो रहा है उसका जो सर्वर है वो बहुत ही स्लो चल रहा है। किसी किसी लोगों का यहाँ पर एग्जाम हो रहा है और यहाँ पर बहुत लोगों का एग्जाम भी नहीं हो रहा है और यहाँ पर इसी को लेकर ITI के परीक्षार्थी नाराज़ हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं अखिल भारतीय ITI के ऑनलाइन परीक्षा के पहले दिन सर्वर के स्लो रहने के कारण बड़ी संख्या में यहाँ पर आप लोगों का छात्र वंचित रह गए। यानी आप लोगों का यहाँ पर जो सर्वर स्लो है उसको लेकर ITI छात्रों का एग्जाम नहीं हो पाया है और कई केंद्रों पर तो परीक्षार्थियों के केंद्र बाहर निकलकर परीक्षा का बहिष्कार कर दिया। यहाँ पर आप लोगों का जितने भी छात्र हैं ITI exam को छोड़कर, क्योंकि ITI का एग्ज़ाम तो हो नहीं रहा है क्योंकि सर्वर स्लो है, तो यहाँ पर बाहर निकलकर सभी लोगों ने ITI online परीक्षा का बहिष्कार किया और धरना प्रदर्शन किया, जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दस बजे से ट्रेनी का उपस्थित दर्ज हो गया, लेकिन सर्वर के नियमित से संचालन नहीं हो कारण लंबे इंतजार के बाद बिना परीक्षा दिए बाहर निकल गए DGT. यहाँ पर आप लोगों का DGT के खिलाफ हो गए ITI के छात्र, क्योंकि उनका एग्ज़ाम नहीं हो पाया है। उन लोग जैसे तैसे ITI के परीक्षा केंद्र पर पहुँच गए हैं, बट उनका एग्ज़ाम नहीं हो पाया है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं 30 से 60 किलोमीटर दूर वाले 11 बजे तक अपने संसाधन से पहुँचे, लेकिन सर्वर काम नहीं करने के कारण परीक्षार्थी अपना परीक्षा नहीं दे पाए। और द्वितीय पाली में परीक्षा दो बजे से प्रारंभ होना था, तो यहाँ पर आप लोगों का द्वितीय पाली का भी एग्ज़ाम ठीक से नहीं हो पाया है, क्योंकि आप लोगों का सर्वर जो है बहुत ज़्यादा स्लो है। और ये टेक्निकल फॉल्ट DGT का पहले DGT को सर्वर को बढ़ाना चाहिए, इसके बाद ही आप लोगों का एग्ज़ाम लेता तो ठीक रहता, ठीक है। और यहाँ पर छात्रों ने परीक्षा को रद्द करने की मांग किया है। उधर केंद्रों संचालकों ने सर्वर काम नहीं करने का संबंधित सूचना बिहार एवं केंद्र सरकार को दे दिया है। यहाँ बता दें कि सोनपुर में इंटरमीडिएट परीक्षा दूसरे दिन शांतिपूर्ण माहौल से समाप्त हुआ। इस दौरान तीन छात्रा तथा एक छात्रा को परीक्षा से निष्कासित किया गया। परीक्षा हॉल में मोबाइल ले जाने को लेकर छात्रा को निष्कासित किया गया था और वीक्षक से स्पष्टीकरण मांगा गया था कि इस बात की जानकारी देते हुए परीक्षा प्रारंभी डीसीए आल शिवरंजन ने बताया कि जहांगीर मध्य विद्यालय तीन छात्रों को कदाचार करते हुए पकड़ा गया था। उन्होंने कहा है कि निष्कासित कर दिया गया। वहीं पूर्वोत्तर रेलवे कॉलेज में छुपाकर मोबाइल ले जाने को लेकर एक छात्रा निष्कासित कर दिया गया। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों का कुछ इसी प्रकार आप लोगों का धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। और इसके बाद यहाँ पर भी आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर भी आप लोगों को मैं एक न्यूज़ पेपर कटिंग के माध्यम से आपको बता रहा हूँ, जो कि परीक्षा सेंटर दूर होने से छात्रों में है नाराज़गी, ठीक है। और यहाँ पर आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो आपका ये छपरा का न्यूज़पेपर है। सकलधारी प्रसाद ITI के प्रांगण में अखिल भारतीय व्यावसायिक परीक्षा छठा चरण दो फरवरी से आयोजन हो रहा है, जिसकी तैयारी के लिए आज बैठक ITI परिसर में बैठक की गई। और आपका यहाँ पर दिया गया है, इसकी अध्यक्षता आनंदी सिंह जे जे ITI ने कहा है कि उन्होंने कहा है कि छपरा से 60 किलोमीटर दूर सिवान और 150 किलोमीटर दूर बेतिया पूर्वी चंपारण में जाने के लिए छात्र समर्थ नहीं हो पा रहे हैं, कारण कि आवागमन की सुविधा अप्राप्त है और साथ ही भीषण ठंड का प्रकोप, समय पर प्रवेश पत्र नहीं मिलना। आगे उनकी 26 जनवरी वाला जो एग्ज़ाम है आप लोगों का 28 जनवरी वाला, वो यहाँ पर आप लोगों का रद्द कर दिया गया है। उसको लेकर ITI छात्रों में यहाँ पर भड़का आ गया है और वो लोग लगातार यहाँ धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोगों का जो ITI का सेंटर बना है वो आपका 60 से साठ किलोमीटर से आप लोगों का डेढ़ सौ यानी एक सौ पचास किलोमीटर के आप लोगों का रेंज में बना है। तो ऐसे में ITI छात्र को रात नौ बजे आप लोगों का जब हॉल टिकट मिल रहा है तो आप लोगों का एग्ज़ाम सेंटर पर ITI के स्टूडेंट कब पहुँचेंगे? तो इसलिए यहाँ पर आप लोगों का जैसे जैसे तैसे आप लोगों का पहुँच भी रहे हैं तो आप लोगों का सर्वर डाउन हो जा रहा है और आप लोगों का एग्ज़ाम नहीं हो रहा है और ITI छात्रों को निराश होकर घर पर लौटना पड़ रहा है। तो इस तो यही सब आप लोगों का बात है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं 28 जनवरी को जो आप लोगों का एग्ज़ाम था वो यहाँ पर हुई परीक्षा केंद्र पर सर्वर डाउन लॉगिन नहीं होने के कारण आप लोगों का परीक्षा नहीं देते हुए छात्रों को घर वापस आना पड़ा। बैठक में उपस्थित विभिन्न ITI के संचालकों ने बताया है कि 2 फरवरी को होने वाला परीक्षा भी सेंटर से 100 किलोमीटर दूर जाने में इस भीषण ठंड में जाने में असमर्थता दिखा रहे हैं। यही नहीं, एक फरवरी को तीन बजे शाम तक प्रवेश नहीं मिला है, ठीक है। और यहाँ पर और अन्य ITI संचालकों ने बताया है कि कल समय पर परीक्षा प्रारंभ नहीं होता है तो वैसे स्थिति में छात्र एसोसिएशन ने परीक्षा बहिष्कार करने का मन बना लिया है। साथ ही जगह जगह पर रोड का घेराव भी करने का छात्रों का मूड बना रखा है। यहाँ पर ITI छात्र एसोसिएशन यहाँ पर लगातार ITI का जो ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम हो रहा है उसका यहाँ पर लगातार बहिष्कार कर रहे हैं, लगातार आंदोलन और यहाँ पर आप लोगों का कर रहे हैं, जो कि आप लोगों का रोड जाम भी करने वाले हैं ITI के छात्र। इतना यहाँ पर इन लोगों के मन में भड़काव आ गया है ITI परीक्षा को लेकर। और ITI छात्रों को करना भी चाहिए क्योंकि उनका जो एग्ज़ाम है ITI का बहुत ही लेट हो रहा है। आप लोगों का यहाँ पर ITI जो ट्रेड होता है वो दो और एक साल का होता है और ऐसे ही आप लोगों का एग्ज़ाम टलता रहा तो आप लोग जो दो, दो साल का कोर्स है वो आपका पाँच या चार साल का बन के रह जाएगा और जो आपका एक साल का है वो आपका दो या तीन साल का कोर्स बन के रह जाएगा। और आप लोगों का ये डिग्री कोई काम की नहीं होगी क्योंकि आप लोगों का यहाँ पर ना तो कोई जॉब के लिए अप्लाई कर पा रहे हैं, ना तो आप लोगों का अप्रेंटिस कर पा रहे हैं, ना तो ईटीसी आप लोग कोई फॉर्म भी फिल कर पा रहे हैं ITI से रिलेटेड। और आप लोग ITI इसलिए कर रहे हैं कि आप लोग एक अच्छा जॉब कर लें या फिर कोई वैकेंसीज का फॉर्म भर लें, इसीलिए आप लोग ITI करते हैं। बट आप लोग यहाँ पर सीबीटी एग्ज़ाम आप लोगों का यहाँ पर भविष्य खराब कर रहा है ITI छात्रों का। तो आप लोग यहाँ पर इस वीडियो को शेयर करिए और लाइक करिए और हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।